हे गाइस, तो अभी 4th Round के काउंसलिंग से रिलेटेड बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न भरा हुआ है। काफ़ी सारे स्टूडेंट बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं अभी इस 4th Round की काउंसलिंग को लेकर के। उनको समझ नहीं आ रहा कि अभी आगे कौन सा स्टेप करना है, क्या करना है। तो आज के इस वीडियो में पूरा क्लियर करने वाला हूँ आपके जितने भी क्वेश्चंस नीचे कमेंट बॉक्स में पिछले वीडियोस में थे, या फिर जो भी मुझसे मैसेज, अ, कर रहे हैं व्हाट्सएप पे या फिर इंस्टाग्राम पे जो भी आपके, अ, मैसेज आ रहे हैं, उन सभी क्वेश्चन को लेकर के ये वीडियो मैं अभी बना रहा हूँ। पहले हम लोग जान लेते हैं कुछ, अ, जो मैक्सिमम रिपीटेड क्वेश्चंस हैं आप सभी स्टूडेंट्स के, उसको। सबसे पहला क्वेश्चन है कि 3rd Round में, अ, Freeze रह गया था या फिर Flot था, तो क्या अब हमको 4th Round में जाना चाहिए, 4th Round में क्या करना चाहिए? कहने का मतलब ये है कि 3rd Round में जो भी कॉलेज मिल गया था, सपोज कि 3rd Round में कोई आईएचएम आपको मिला है और आप उस कॉलेज से सेटिस्फाइड हो, तो अभी आपको क्या करना चाहिए? क्या आपको 4th Round जो Final Round है उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए या नहीं? तो देखो फ्रेंड्स, सीधी सी बात है, ध्यान से ज़रा समझोगे सब समझ में आ जाएगा। कोई बहुत ज़्यादा ऐसा लोचा वाली बात नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न नहीं होगी जब आपसे ध्यान से सुन लोगे तो। सबसे पहले एक चीज़ कंफर्म कर लो कि जो भी आपको 3rd Round में Seat मिला है, आपको जो भी आईएचएम मिला है, आपको उसी आईएचएम में जाना है। अब आपको आगे ट्राई नहीं करना है किसी दूसरे आईएचएम के लिए। आपको जो भी आईएचएम मिला है आप उससे सेटिस्फाइड हो और आपके पास आपका जो प्रोविजनल एडमिशन लेटर है वो भी आ गया है, मतलब आपके पास पास एडमिशन कंफर्मेशन वाला जो लेटर है वो भी आ गया है, तो अब आपको आगे कुछ भी नहीं करना, आपका Seat, अ, सिक्योर है, कुछ भी अब आपको आगे प्रोसेस नहीं करना है। अगर फिर भी आप चाहो तो जब आप अभी अपना प्रोफाइल खोलोगे तो शायद आपके प्रोफाइल के ऊपर में इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो रहा होगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली इस बार ए-, एक बार इसको आप खुद से भी पढ़ लेना। अगर आपको 4th Round में पार्टिसिपेट नहीं करना है तो सिंपली आप यहाँ पे नो करके प्रोसीड कर दोगे, आगे आपको कुछ नहीं करना। आपको 3rd Round तक में जो भी, अ, Seat मिल गया है और आपके पास एडमिशन कंफर्मेशन लेटर भी आ गया है, फिर भी बच्चे परेशान हैं क्योंकि वहाँ पे, अ, जो पहले है किसी, अ, कुछ कुछ स्टूडेंट्स को फ्लोटिंग का, अ, ऑप्शन शो कर रहा था, किसी स्टूडेंट को फ्रीजिंग का ऑप्शन शो कर रहा था, मतलब कि, अ, विलिंगनेस आप अपने अकॉर्डिंगली डिसाइड नहीं, अ, कर सकते थे, वो पहले से ही जो आपने फिल करा था वही विलिंगनेस, अ, आपका शो कर रहा था। वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम था, तो इसको लेकर के बच्चे कन्फ्यूज़ हैं। तो अगर आपको 3rd Round में कोई भी कॉलेज मिला है, आप उससे सेटिस्फाइड हो और आपके पास उसका प्रोविजनल, अ, एडमिशन लेटर भी है, मतलब, अ, एडमिशन कंफर्मेशन लेटर भी है आपके पास, तो आपको आगे कुछ भी नहीं करना। अगर आपके प्रोफाइल में अभी इस तरीके का इंटरफेस शो हो रहा है तो यहाँ पे सिंपली आपको नो करके प्रोसीड कर देना है, मतलब कि आपको अभी Final Round में नहीं जाना है। आपका जो भी कॉलेज आपको मिला है, आप उस कॉलेज से सेटिस्फाइड हो, आप आगे के राउंड में गेम नहीं करना चाहते, तो बस आपका यहीं पे सारा काम हो जाएगा। एडमिशन लेटर आपके पास है, बस आपको अब 18 से लेकर के 22 अगस्त के बीच में फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जाना है, जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है वहाँ पे। अब आप सिर्फ अपना जो भी आपको आपका अलॉटेड इंस्टीट्यूट है उसके वेबसाइट पे जा कर के देखते रहो, चेक करते रहो कि वहाँ पे फिजिकल रिपोर्टिंग से रिलेटेड क्या अपडेट आई है, क्योंकि क्योंकि लगभग काफ़ी सारे आई एच एम्स के वेबसाइट पे आ गया है सारा कुछ फिजिकल रिपोर्टिंग से रिलेटेड कि कब फिजिकल रिपोर्टिंग होना है, कितने बजे की टाइमिंग है, ये सब कुछ भी आ गया है। तो जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है 3rd Round में, मैं बार बार एक चीज़ को कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन थे इससे रिलेटेड, इरिटेट हो जाओगे, बोर हो जाओगे, लेकिन फिर भी सुन लो क्योंकि कुछ लोग दो चार बार में समझते हैं। समझ लो, मैं वीडियो लंबा करने के लिए ये नहीं बोल रहा, कोई मुझे शौक नहीं है लंबा करने की। सुनो आप, 3rd Round में जिसको भी कॉलेज मिल गया था, आपके पास आपका एडमिशन कंफर्मेशन लेटर भी आ गया है और आपको उसी कॉलेज में जाना है, उसी इंस्टीट्यूट में जाना है, आपको आगे Final Round में, अ, पार्टिसिपेट नहीं करना है, तो आगे आपको कुछ भी नहीं करना, आप आराम से अपने फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जा सकते हो। लेकिन अगर आपकी स्क्रीन के ऊपर में आप अपना जब, अ, लॉगिन करके देखोगे और आपके प्रोफाइल में इस तरीके का इंटरफेस आ रहा होगा, तो यहाँ पे आप सिंपली नो कर देना, क्योंकि आपको आगे नहीं जाना है, आपको 4th Round में नहीं जाना है, पार्टिसिपेट नहीं करना है Final Round में, तो आप यहाँ पे नो करके प्रोसीड कर दोगे आगे, ठीक है, और आपको कुछ भी नहीं करना। चलो, होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, जो भी आपका क्वेश्चन है क्लियर हुआ होगा। मुझे पता नहीं मैं समझाने में कहाँ तक कामयाब रहा इस वीडियो के थ्रू, आ, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस थे मैंने कोशिश करा है इस, अ, वीडियो में, मतलब इस ऑडियो के थ्रू आप सभी को समझाने की कोशिश करी है। तो देख लो, अगर समझ में आ गया तो ठीक है, अगर समझ में नहीं आया तो फिर से नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, होगा तो मैं लाइव आ करके कोशिश करूँगा आपको बताने की, या फिर जैसे भी होगा कोशिश करेंगे इन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कल तक। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, 12 तारीख तक आपके पास टाइम है ये सब प्रोसेस करने के लिए, ठीक है। तो जो भी होगा 11 तारीख तक में सारा काम हम लोग निपटा देंगे। तो अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी समझ में नहीं आया है, या फिर इस वीडियो को छोड़ के मतलब आगे और भी, अ, 4th Round की काउंसलिंग से रिलेटेड आपके माइंड में कोई भी किसी भी तरीके का क्वेरीज है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताएँ, हमें इंस्टाग्राम पे बताएँ। आपके कमेंट्स और आपके मैसेज से ही हमें पता लगता है कि स्टूडेंट्स के अंदर में क्या प्रॉब्लम चल रहा है। चलो, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना जिससे स्टूडेंट्स की हेल्प हो सके। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो काउंसलिंग से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको भी मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।